हाय फ्रेंड्स तो आज हम बनाने वाले हैं आलू parwal ki sukhi sabji। तो फ्रेंड्स, आइए हम जान लेते हैं कि इसमें हम किन किन चीज़ों का प्रयोग करते हैं। तो इसके लिए मैंने यह तीन मिर्ची और थोड़े से लहसुन और दो कटे हुए आलू 200 ग्राम परवल और एक बड़ा प्याज को कट किया है। तो आइए हम इसे बनाते हैं। तो इसके लिए हम एक पैन या कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। आप कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज किया है। जब हमारा ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हम इसमें लहसुन को बारीक कट करके इसमें डालेंगे। तो अब हमारा लहसुन फ्राई हो गया है। तो लहसुन को फ्राई होने के बाद हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा डालने के बाद जब हमारा जीरा चटक जाए तो अब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे। जब हमारा हरी मिर्च थोड़ा अच्छा फ्राई हो जाए तो हम इसमें कटे हुए परवल को डाल देंगे। परवल को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमें परवल को अच्छी तरह से सेलो फ्राई करना है। हमारा परवल फ्राई हो रहा है तो अब हम क्या करते हैं, इसकी लीड को थोड़ी देर के लिए लगा देते हैं। दो से तीन मिनट के बाद अब हम चेक करेंगे कि हमारा परवल कैसा है। तो फ्रेंड्स, हमारा परवल हल्का सेलो फ्राई हो गया है। तो इसी स्टेज पर हम इसमें कटे हुए प्याज को भी डाल देंगे। प्याज को डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चलाकर हमें अच्छी तरह से इसे भुनना है। तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं। दो से तीन मिनट के बाद हम इसे वापस से चेक करते हैं और अभी यह अच्छी तरह से लाल नहीं हुआ है तो हम इसे थोड़ी देर तक और पकाएंगे। दो मिनट बाद हम इसे वापस से चेक करते हैं और यह अब अच्छा फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें कटे हुए आलू को भी डाल देंगे। आलू को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे।
इन सभी सब्जियों को हमें अच्छी तरह से उलट पलट कर अच्छी तरह चला चला कर लाल करना होता है। परवल की यह सब्ज़ी जब एकदम क्रंची बनती है तो यह खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अब हमारी सब्ज़ियाँ अच्छी तरह फ्राई हो गई हैं तो अब हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल देंगे। अमचूर पाउडर डालने से इस सब्ज़ी का स्वाद काफ़ी दुगना हो जाता है। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी पक चुकी है और यह अच्छी फ्राई हो चुकी है तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। परवल की यह सूखी सब्ज़ी दाल, चावल, खिचड़ी, पराठे या रोटियों के साथ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। आप भी इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और यह कैसा बना हमें कमेंट में बताइएगा। परवल की यह सब्ज़ी बनाने में कोई भी झंझट नहीं होता और यह काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। कम खर्च में बनने वाली इस सब्ज़ी का स्वाद काफ़ी दुगना हो जाता है जब यह अच्छे से भुन जाता है। फ्रेंड्स, हमारे परवल की यह सब्ज़ी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।